pivot table. जैसे ही मैंने इसमें pivot table सेलेक्ट किया, अब यहां पे आपको थोड़े से चेंजेस करने क्योंकि हमें अपने data model को pivot table में लोड करना है। तो उसके लिए आपने क्या करना है दोस्तों, हम आ गए अपने power query के पार्ट 16 में। आज हम क्या सीखने वाले हैं? आज हम सीखने जा रहे हैं power pivot. आपने बहुत बार सुना होगा, जब भी आप normal pivot लगाते हैं आपने सुना होगा कि power pivot भी एक हमारे पास ऑप्शन होता है जो कि बहुत ज्यादा पावरफुल है normal pivot से। तो आज हम सीखेंगे two ways कि हम power pivot दो तरीके से कैसे लगा सकते हैं और normal pivot और power pivot में क्या डिफरेंस है। है ना इंटरेस्टिंग टॉपिक? तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपने कंप्यूटर स्क्रीन में चलते हैं और अपना पार्ट 16 सीख लेते हैं। दोस्तों हम आ गए अपने power query के पार्ट 16 में। लास्ट टाइम हमने सीखा था हम hierarchy कैसे बिल्ड करते हैं। आज हम ऑफिशियली power pivot में जंप करेंगे और देखेंगे power pivot कितना पावरफुल है और power pivot और normal pivot में क्या क्या डिफरेंस है। तो हम बिल्कुल अपने स्क्रीन में आ गए, हम बिल्कुल वहीं से शुरू कर रहे हैं जहां पे हमने अपना लास्ट पार्ट 15 को छोड़ा था। तो हमने लास्ट टाइम hierarchy बनाया था, अब हमें देखना है हम power pivot में एग्जैक्टली जा कैसे सकते हैं और ये पावरफुल क्यों है normal pivot से। तो सबसे पहले power pivot में जाने के लिए आप अपने data model में आ जाएंगे। Data model में हम सभी को पता है कैसे आते हैं। आप, आप data tab से भी आ सकते हैं, नहीं तो आप power pivot में क्लिक करके आप मैनेज में क्लिक कर दीजिए तो आप अपने data model में आ जाएंगे। हम अपने data model में आ चुके हैं। अब हमें देखना है, हमें इस डेटा को, कंप्लीट एंटायर डेटा को power pivot में ले जाना है। तो वो हम कैसे करेंगे? उसके लिए हमें सबसे पहले होम टैब में क्लिक करना है। होम टैब में क्लिक करने के बाद यहां पे आपके पास एक ऑप्शन आ जाता है pivot table का। तो इस pivot table में आपको ड्रॉप डाउन में क्लिक करेंगे, आपके पास बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। Pivot table, pivot chart, chart to table, horizontal, vertical, बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। बट अभी के लिए हम ये आगे ऑप्शन सारे सीखेंगे, बट अभी के लिए हम क्या करते हैं, हम अपने डेटा को सिर्फ power pivot में पुल करते हैं। ओके, तो इसके लिए मैंने ड्रॉप डाउन में क्लिक किया और मैंने सिंपल क्लिक कर दिया pivot table. जैसे ही मैंने pivot table क्लिक किया, ये बोलता है इसी वर्कबुक में चाहिए या आप एक न्यू वर्कबुक में बनाने चाहते हैं। अगर आप न्यू में बनाना चाहते हैं आप न्यू कर दीजिए, एग्जिस्टिंग में बनाना चाहते हैं तो एग्जिस्टिंग कर दीजिए। ये बोल रहा है कि इस शीट में कौन से सेल से आपको power pivot बनाना है, तो अभी के लिए दिखा रहा है N9। तो मैं N9, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा N9 सिलेक्टेड है, तो मैं इसे हटा के मैं यहां पे सिलेक्ट कर लेता हूं। फॉर एन एग्जाम्पल मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूं कि मेरा यहां से डेटा आ जाए और ओके कर देता हूं। तो अब जो मेरा power pivot बनने वाला है वो बनेगा सेल B2 से। ओके जी, वो बन गया। उसके बाद मैंने सिंपल एक क्लिक कर दिया और ओके। तो ये देखिए दोस्तों, हमने अपने data model अपने पावर बीआई में लोड कर दिया है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे हमारे पास जितनी भी हमारी शीट्स थी वो सारी शीट्स यहाँ पे आ चुकी है। normal pivot के जैसे ही दिख रहा होगा, बट ये देखिए आप, हमारे पास ये data model है, मतलब आप एक पिवट पुल करेंगे और ये सारे का सारा डेटा आप एक साथ शो कर सकते हैं, एक साथ प्रेजेंट कर सकते हैं। ये तो हमने एक व्यू देख लिया, हम अपने power pivot में कैसे आ सकते हैं।
अपने data model को कैसे ला सकते हैं। चलिए दूसरा भी देख लेते हैं, हम अपने data model को कैसे ला सकते हैं। नॉर्मल हम जो पिवट पुल करते हैं हम उसी तरीके से पिवट पुल कर लेते हैं। तो normal pivot पुल करने के लिए हम क्या करते हैं, हम जाते हैं अपने इंसर्ट पे। इंसर्ट में मैंने क्लिक किया, सबसे पहला ऑप्शन आ रहा है pivot table. जैसे ही मैंने इसमें pivot table सेलेक्ट किया, अब यहां पे आपको थोड़े से चेंजेस करने हैं क्योंकि हमें अपने data model को pivot table में लोड करना है। तो उसके लिए आपने क्या करना है, आपने लिखना है use this workbook data model. मतलब इस वर्कबुक में जितने भी आपने data model बनाए हैं, मतलब जितनी भी आपने अलग से excel शीट अपलोड करी है, उन सब के थ्रू एक power pivot बना के दो। तो मैंने ये सेलेक्ट कर लिया, ये बोलता एग्जिस्टिंग, जी हाँ मुझे एग्जिस्टिंग शीट में ही बनाना है। और यहाँ पे मेरी लोकेशन पूछता है, लोकेशन मैंने ऑलरेडी H2 select कर रखी है। मैं इसे हटा के लोकेशन फिर से सेलेक्ट कर लेता हूँ। H2 select हो गई, अब मैं ओके करूंगा। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमने दो तरीके सीख लिए अपने data model को power pivot पे कैसे पुल करते हैं। और इसके बाद हम और सीखेंगे, इसके बाद हम अपने डैक्स में आ जाएंगे, इसके बाद हम इसमें भी वर्क करेंगे, बट हाँ इसके बाद हम अपने data model में डैक्स के फॉर्मूलेज लगाना सीखेंगे। तो ये आ गया है आपका power pivot. इसमें आप कुछ भी ड्रैग करके कैसा भी पिवट बना सकते हैं, बट वो सिंगल पिवट नहीं बनेगा, वो सारे डेटा के सारे शीट्स का डेटा लेके आपको एक सिंगल पिवट देगा। चलिए दोस्तों, आशा करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, अपने कमेंट्स देना बिल्कुल मत भूलना और इस वीडियो को शेयर जरूर करना। आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा दोस्तों। चलिए आज्ञा लेता हूं, आप लोगों ने वीडियो देखी इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।